नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का SUNRISE CLASSES के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं शुभांशु पांडे और आप हैं मेरे साथ आज इवनिंग के सेशन में, जिसमें हम चर्चा करेंगे क्लास एट की साइंस। और आज का हमारा टॉपिक होगा PROTOZOA AND ALGAE। जी बिल्कुल, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म की सीरीज चल रही है जिसमें कि हम जुड़े हैं फोर्थ माइक्रो ऑर्गेनिज्म के फोर्थ पार्ट पर। इसके पहले तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं जिसको आई होप आपने देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो साइंस की प्लेलिस्ट में आपको ये चीज़ें मिल जाने वाली हैं। तो आज हम बिना समय गंवाए डिस्कस करेंगे माइक्रो ऑर्गेनिज्म में PROTOZOA और ALGAE को। इससे पहले छोटा सा मैं बता दूं कि सबसे पहले हमने बैक्टीरिया को पढ़ा था। किसको पढ़ा था? बैक्टीरिया को हम पढ़ चुके हैं और हमने फंजाई को पढ़ लिया है। हमने फंजाई को पढ़ लिया। इसके पहले जो मैंने पढ़ा था तो माइक्रो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कैसे कैसे बांटा गया था उन सब के बारे में पढ़ा था। आज हमको पढ़ना है PROTOZOA ALGAE। इसके बाद हमारा बच जाएगा एक वायरस। क्या बच जाएगा आपका? वायरस, जो कि हमने पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया था इन सबको, तो पांच कैटेगरी हमारी तैयार हो जाएंगी। चलिए आज के वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपके सामने एक मोटिवेशन कोट लेकर आए हैं और ये एपीजे अब्दुल कलाम जी की लाइन है। जी बिल्कुल, मेरे प्रेरणा के स्रोत हैं एपीजे अब्दुल कलाम जी। एपीजे अब्दुल कलाम जी की ये लाइनिंग है, उस, उन्होंने क्या कहा है उनके विचार देखते हैं, हम आपसे साझा करते हैं और उसमें हम देखेंगे क्या चीज़ है कि इंतज़ार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। इंतज़ार, सही बात है जी, इंतज़ार करने वालों को सिर्फ उतना ही हाथ लगेगा जितना कोशिश करने वाले छोड़ देंगे। यानी कि अगर आप किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि चलो भैया मेरा टाइम तो अब जब आएगा तब मैं अपने टाइम पे कोई भी चीज़ लेने जाऊंगा, तो ऐसा होगा ना कि जो आपसे पहले कतार में खड़ा है, जो आपसे पहले जो आदमी ख-, कतार में खड़ा है ना, वो आपकी चीज़ लेकर चला जाएगा और आपको मिलेगा क्या अगर उसने कुछ बचाया तो। और इसके अगर इसको शायद मैं थोड़ा सा, अ, मैं थोड़ा सा इसमें और कुछ जोड़ना चाहूँ तो इंतज़ार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलेगा जितना कोशिश करने वाले छोड़ देंगे, और अगर कोशिश करने वालों ने हार न मानी तो इंतज़ार करने वाले बैठकर सिर्फ इंतज़ार करते रहेंगे। चलिए शुरुआत करेंगे आज हम PROTOZOA के साथ में। PROTOZOA क्या होता है देख लेते हैं। और ये एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है। क्या होता है आपका? माइक्रो, माइक्रो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है ये। और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होता है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे आज। देखते हैं पहली स्लाइड क्या है। द प्रोटोजोअन, प्रोटोजोअन जो शब्द है, कौन सा शब्द है? Protozoan. Protozoan word is derived from Greek word. ये जी भाई साहब ये ध्यान देना, ये ग्रीक की राजधानी, ग्रीक सॉरी सॉरी ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया शब्द है, Greek, that is Greek, I hope that is Greek. Greek, Greek की राजधानी आपको पता ही है, एथेंस, पार्थेनन, याद है ना भाई? तो उसी ग्रीक से, उसी ग्रीक, वही ग्रीक शब्द है जिसका मतलब होता है फर्स्ट एनिमल, यानी पहला जीव। Protozoa are called living things. Protozoa कैसी थिंग्स आपकी? लिविंग्स हैं। ऑकरेंस कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, इसको फटाक से देख लेते हैं हम। Protozoa are mostly founded in aquatic environment, moist soil और ड्रेन्स। ये एक्वेटिक, एक्वेटिक एनवायरनमेंट का मतलब होता है जलीय, एक्वा, एक्वा मतलब पानी होता है ना। अगर कोई आपसे पानी का यानी वाटर का क्या पूछे, सिनोनिम्स पूछे तो क्या बताएंगे आप? वाटर के सिनोनिम्स में उसको क्या बताएंगे? हाइड्रो बताएंगे, ये आपका हो जाएगा हाइड्रो, और क्या हो जाएगा आपका, एक हो जाएगा एक्वा, वो एक्वाफिना आता है कि नहीं आता है? तो इसी यही वाले एक्वा की बात कर रहे हैं हम। तो ऐसे में ये हम देख लेते हैं कि ये कैसे इन्वायरमेंट पाए जाते हैं आपके, एक्वेटिक इन्वायरमेंट में पाए जाते हैं। एक्वेटिक इन्वायरमेंट का मतलब जलीय वातावरण में पाए जाते हैं। और most moist soil, moist soil का मतलब, मॉइस्ट का मतलब होता है नमी, मॉइस्ट का मतलब क्या होता है, नमी। तो जो नमी मिट्टी होती है वहाँ पर पाए जाते हैं। एंड ड्रेन्स, और सूखी जगह पर भी ये पाए जाते हैं। मतलब ऑकरेंस इनका I hope हर जगह ही होगा, मतलब सूखी जगह पर, गीली जगह पर और आपके जलीय जगह पर। Free living protozoa are found in polar region. अच्छा देखो ऐसा है कि ये PROTOZOA ना दो तरीके से रहेंगे, एक होंगे फ्री लिविंग, कैसे होंगे, एक होंगे फ्री लिविंग और एक होते हैं जो कि किसी के फ्री लिविंग क्या होते हैं कि ये सिंगल रहते हैं। क्या रहते हैं अपने, सिंगल रहते हैं, मतलब किसी के साथ में ऐड नहीं होते। लेकिन जो अदर एक होता है, अदर यानी कि जो दूसरा वाला होता है, ये क्या होता है, ये किसी के साथ अटैच होता है। तो देखते हैं हम आगे, अभी समझ में आएगी ये लाइन कि फ्री लिविंग जो अकेले रहने वाले हैं, जिनको किसी की ज़रूरत नहीं है जीने के लिए भाई, are found in polar region. वो कहाँ पाए जाते हैं आपके, पोलर रीजन में पाए जाते हैं। यानी ये हमारी अर्थ है, ये इक्वेटर है, ये नॉर्थ पोल हो जाएगा और ये कौन सा पोल हो जाएगा, साउथ पोल हो जाएगा। तो पोलर रीजन, पोलर रीजन की बात करें बेसिकली अगर बात करें तो बहुत कोल्ड जगहों पर, बहुत ठंडी जगहों पर ये पाए जाने वाले होते हैं। ऑन वेरी हाई माउंटेन, और माउंटेन्स की ऊंचाइयों पर, यानी कि जो माउंटेन्स की ऊंचाइयों पर जहाँ पर टेम्परेचर आपका बहुत ही लो होगा वहाँ पर ये पाने पाए जाने वाले होते हैं। और कौन से वाले, फ्री वाले। Some protozoa live in other living organism. कुछ PROTOZOA होते हैं, मैंने बोला ना ये दूसरा वाला, वो कुछ अदर लिविंग मतलब किसी एनिमल में, किसी जानवर में, किसी इंसानों में, उसमें या किसी प्लांट में ये क्या रहता है, खुद प्लांट के अंदर रहते हैं ये। आगे हम देखते हैं इनका साइज़ कितना होता है, तो दो से लेके 200 माइक्रोन्स तक का। भाई अगर पिछला वीडियो आपने देखा हो तो मैंने माइक्रोन्स की बात की थी, जिसमें हमने बात किया था कि माइक्रोन्स क्या होते हैं, एक बटे दस लाखवां भाग होता है किसका, मीटर का। किसका भैया, मीटर का। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बताया था, फटाक से देख लेते हैं कि एक मीटर आपने वन मीटर की कोई भी एक पट्टी ली, उस पट्टी को छोटे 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 कितने पार्ट्स में काट डाला आपने, अगर छोटे छोटे आपने लगभग दस लाख पार्ट में काट दिया। कितने पार्ट में काट दिया, दस लाख पार्ट में। सोचो कि मम्मी के घर में जो इंची टेप होता है ना, इंची टेप जिससे मम्मी जो है जब भी कपड़ा वपड़ा सिलती हैं तो कुछ नापने का को कोशिश करती हैं, या फिर आप टेलर के यहाँ गए वो नापता है, उसी में से खाली एक मीटर, एक मीटर, एक मीटर का बेसिकली मतलब क्या होता है, आपके दूसरे वाले कंधे से लेकर इस वजह से आप अगर ये हैं, अगर आप ये हैं तो इस वाले कंधे से लेकर इस वाले हाथ की उंगली तक, दैट इज़ एक मीटर होता है। और आप देख लीजिए एक मीटर जो चीज़ है उसको अगर हम कितने भाग में काटें, दस लाख में काटें, जो एक पार्ट निकल गया उसे एक माइक्रोन कहेंगे ये। और ये जो साइज का साइज कितना होगा, ऐसे ही दो माइक्रोन, यानी एक माइक्रोन और एक और माइक्रोन, ऐसे ही दो माइक्रोन, कम से कम दो माइक्रोन, ज़्यादा ज़्यादा दो सौ माइक्रोन, यानी कि जान लो हमको दिखने वाला है नहीं भाई, ये नॉर्मली दिखने वाला नहीं है। किससे दिखेगा ये? माइक्रोस्कोप से। किससे दिखेगा? माइक्रोस्कोप से। इसीलिए तो इसको माइक्रोबैक्टीरिया कहा जाता है, इसीलिए तो इसको माइक्रोब्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माइक्रोब्स। जी बिल्कुल, अगर पहली क्लास में आपने माइक्रोब्स किसे कहते हैं, जिन्हें हम किससे ऑब्जर्व कर सकें? माइक्रोस्कोप से। किससे ऑब्जर्व कर सकें हम इसको? माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व कर सकें, उन्हीं को क्या कहते हैं भैया आपका? माइक्रो, माइक्रोब्स कहते हैं। आगे देखेंगे हम ऑर्गेनेल्स। ऑर्गेनेल्स क्या होता है कि जो ये, ये जैसे कि आपका एक सेल होती है, ये एक सेल होती है, तो ऑर्गेनेल्स क्या होते हैं, सेल के जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, सेल के जितने भी ऑर्गन्स होते हैं इनको क्या कहा जाता है? ऑर्गेनेल्स कहा जाता है। तो इसको हिंदी में बोलते हैं कोशिकांग। क्या बोलते हैं हम? कोशिकांग, यानी कोशिका का, देखो ऐसे यहाँ पर हिंदी में इसको बोला जाता है कोशिकांग, आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं कोशिकांग। कोशिकांग को अगर दो पार्ट में हम संधि विच्छेद करें इसका, तो एक हो जाएगा कोशिका, कोशिका प्लस अंग, कोशिका प्लस क्या हो जाएगा आपका अंग, यानी कोशिका का एक पार्ट, दैट इज ऑर्गेनेल्स, यानी कोशिका के जो सेल के ऑर्गन्स होते हैं उनको ऑर्गेनेल्स कहा जाता है। चलिए आगे हम देख लेते हैं फटाक से इसको, तो देखेंगे एक मिनट, ये कोशिका इसको जरा मैं हटा दूं, उसके बाद देखते हैं कोशिकांग के लिए। That is yes, a cell of a protozoan contain membrane, यानी एक जो PROTOZOA होता है, ये क्या होता है आपका PROTOZOA, ये क्या होता है आपका PROTOZOA होता है, ठीक है। इस PROTOZOA की एक सेल भी होगी, इस PROTOZOA की क्या होगी आपकी सेल होगी, होगी कि नहीं होगी सेल? ये बिल्कुल सेल होगी इसमें ना। इस PROTOZOA की क्या होगी आपकी सेल भी होगी। अच्छा, तो जब PROTOZOA की सेल होगी तो इस सेल के अंदर कुछ चीज़ें होंगी, कुछ पार्ट्स होंगे जिनको हम सेल का जो पार्ट होता है उसे ऑर्गेनेल्स कहते हैं। ओके, देखते हैं हम। तो ये क्या होता है, मेम्ब्रेन बाउंडेड। ये पहली बात तो कैसी होती है, मेम्ब्रेन बाउंडेड होती है। कैसी होती है आपकी? मेम्ब्रेन बाउंडेड, यानी ये देख रहे हैं, ये इसकी मेम्ब्रेन पूरी लगी रहेगी सेल के ऊपर, ठीक है ना। इसको क्या कहते हैं, सेल मेम्ब्रेन। क्या कहेंगे हम, सेल मेम्ब्रेन कहेंगे, सेल मेम्ब्रेन कहेंगे। ओके, तो इसके ऊपर पहले क्या लगी रहेगी, सेल मेम्ब्रेन लगी रहेगी। फिर प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म का मतलब इसी के अंदर जो द्रव्य भरा है ना, साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, सभी द्रव्य को मिलाकर इसको प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का मतलब ये जो मैंने बनाया ना न्यूक्लियस, और इसमें माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा। यानी माइटोकॉन्ड्रिया इसका क्या होता है, power house of the cell. Mitochondria को क्या कहते हैं बताइए फटाफट। माइटोकॉन्ड्रिया, इस, इस लाइन को लिख लेना, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया इसको क्या कहा जाता है? Power house of cell. Mitochondria को क्या कहा जाता है आपका? Power house of the cell, ये माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। जी बिल्कुल। अगर अब इसमें हम आगे देखने का प्रयास करेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, प्रोटोप्लाज्म क्या होता है? It is a colourless material comprising the living part of a cell include cytoplasm, nucleus और ऑर्गेनेल्स। यानी प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, यही जो इस, इस, इस मेम्ब्रेन के अंदर जितना भी मटेरियल भरा पड़ा है, जितना भी मटेरियल इस मेम्ब्रेन के अंदर, ये चाहे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, चाहे आपका न्यूक्लियस हो गया, चाहे ये जो हमने जो ब्लू डॉट से किया हुआ था that is cytoplasm हो गया, इसी सबको मिलाकर क्या कहा जाता है? प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है। प्रोटोप्लाज्म को बेसिकली जीव द्रव्य कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा आपका? जीव द्रव्य। यानी कि किसी भी living part of the cell होता है जिसमें कि सारी की सारी घटनाएँ घटती हैं जीवन की जितनी ज़रूरी होती हैं। आगे हम देखेंगे nutrition. Protozoa have different modes of nutrition. Protozo protozoa के पास ना अलग अलग मोड होता है न्यूट्रिशन का। क्या मतलब सर? मैंने कहा भैया न्यूट्रिशन का मतलब पहले जानो खाना खाना, क्या हो जाएगा? खाना खाना का मतलब सर खाना खाना मतलब अरे भैया खाना एक जो फूड होता है, फूड टेक इन करना, फूड टेक इन फूड, क्या टेक इन फूड, खाना खाना भैया, खाना अंदर खाना, that is आपका खाना खाना हो जाएगा, खाना खजाना नहीं। सुनो मेरी बात ध्यान से। तो जो PROTOZOA होता है ना, इनके अलग अलग मेथड के मतलब अलग अलग मेथड का मतलब क्या है सर? हम लोग तो मतलब ये कैसे अलग अलग खाएंगे थोड़ा सा बताइए। उनका सुनो मेरी बात। सम आर होलोजोइक, कुछ कैसे होते हैं आपके? होलोजोइक होते हैं। कुछ कैसे होते हैं आपके? होलोजोइक होते हैं। अच्छा, सो होलोजोइक। और सम आर ऑटोट्रॉप्स या हेलियोफाइटिक। देखो ये एक नया वर्ड आपके लिए लेकर आए हैं, हेलियोफाइटिक। कुछ आपके कैसे होते हैं आपके? ऑटोट्रॉप्स होते हैं। कुछ आपके कैसे होते हैं? ऑटोट्रॉप्स होते हैं, जिसको हम क्या कह सकते हैं? हेलोफाइटिक, हेलोफाइटिक कहते हैं ना। कुछ ऑटोट्रॉप्स होते हैं और उसके बाद कुछ सेप्रो, सेप्रोजोइक होते हैं। कुछ, अरे भैया ये थोड़ा सा ना जगह कम पड़ रही है यहाँ पर, जगह कम पड़ रही है एक, अरे बाप रे बाप, हाँ रुकिए एक मिनट, टेक्निकल आदमी नहीं है, परेशान कहाँ है टेक्नोलॉजी करती हो हमको। चलो एक मिनट देखते हैं। कुछ आपके कैसे होते हैं? होलोजोइक होते हैं। कुछ आपके कैसे होते हैं? होलोजोइक होते हैं। कुछ आपके कैसे होते हैं? ऑटोट्रॉपिक होते हैं। कुछ आपके कैसे होंगे? ऑटोट्रॉप्स होंगे ना, ऑटोट्रॉप्स होंगे। और कुछ आपके कैसे होंगे? हेलोफाइटिक होंगे, हेलोफाइटिक होंगे। देखो होलोजोइक का मतलब होता है जैसे हम लोग हैं, जैसे हम लोग क्या करते हैं, किसी और पे डिपेंड होते हैं। जैसे ह्यूमंस, कौन आपके हैं? ह्यूमंस है ना। ह्यूमंस ये किस पे, किसी और पे डिपेंड होते हैं, पहली चीज़। और जैसे एनिमल्स होते हैं आपके, ऐसे देख लेते हैं, जैसे आपके क्या होते हैं, एनिमल्स होते हैं ना, एनिमल्स होते हैं, ये दूसरे पे डिपेंड करते हैं ना। ये क्या होता है, जैसे प्लांट्स, प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं ना, तो कुछ ऐसे भी आपके PROTOZOA होते हैं जो खुद खाना बनाते हैं। और कुछ ना आपके क्या होते हैं, ये हेलोफाइटिक तो हो गया, अरे भैया हेलोफाइटिक का मतलब तो सेम ही है। कुछ आपके कैसे होंगे, एक मिनट रुक जाइए, कुछ, अरे भैया इतना कम, कुछ आपके ऐसे होंगे कि जो सेप्रोफिटिक होंगे। सेप्रो का मतलब क्या होता है? रोटेन। सेप्रो का मतलब क्या होता है आपका? रोटेन होता है। तो ये हो जाएँगे सेप्रोजोइक हो जाएँगे। सबसे पहले जान लें सेप्रो। सेप्रो मीन्स क्या होता है? सेप्रो का मतलब होता है रोटेन। रोटेन, रोटेन का मतलब क्या होता है? सड़ा हुआ। क्या होता है आपका? सड़ा हुआ ना। तो कुछ ऐसे होंगे, कुछ आपके ऐसे PROTOZOA होंगे जो कि सड़ी हुई चीज़ों पर डिपेंड करते हैं। जी बिल्कुल, जैसे आपका क्या कहते हैं, डेड प्लांट्स पे आ जाएँगे। डेड किस पे आ जाएँगे? प्लांट्स पे आ जाएँगे। और किस पे आ जाएँगे? डेड एनिमल्स पे आ जाएँगे। किस पे आ जाएँगे आपके? एनिमल्स पे आ जाएँगे। जब ये सड़ने लगेंगे तो इनकी बॉडी पे, इनकी बॉडी पर ये चले जाएँगे और अपना न्यूट्रिशन गेन करेंगे। आगे देखेंगे हम, आगे, हाँ ये हो गया ना। चलिए आगे देखेंगे। अच्छा और एक मिनट, ये लाइन रह गई है। जैसे सेप्रोजोइका में लिविंग, लिविंग और डेड ऑर्गेनिक मटेरियल, जैसे डेड प्लांट या डेड एनिमल पे जाएँगे। आगे देखेंगे some ferns live with symbiosis with other organism. अब यहाँ पर क्या एक वर्ड आ गया, that is, एक मिनट, ये कौन सा वर्ड आ गया? That is symbiosis. कौन सा वर्ड आ गया आपका? सिम्बायोसिस। देखिए सिम्बायोसिस क्या होता है, जब भी दो ऑर्गेनिज्म, मान लो एक ऑर्गेनिज्म ये है, एक ऑर्गेनिज्म ये है, ये दोनों आपस में रह रहे हैं म्यूचुअल बेनिफिट के लिए। किसके लिए रह रहे हैं आपके? म्यूचुअल बेनिफिट के लिए। कई बार मैंने इस चीज़ को दोहराया है, फिर भी दोहरा देते हैं। म्यूचुअल बेनिफिट मतलब ये इसके लिए कुछ काम करे और ये इसके लिए काम करे, और दोनों एक दूसरे के बिना कुछ ना हो, दोनों एक दूसरे के बिना कुछ ना हो, ये इसके लिए काम करता रहो, ये इसके लिए काम करता हो, और दोनों का एक दूसरे के बिना कोई वजूद ना हो, तो उसे क्या कहा जाएगा? म्यूचुअल बेनिफिट कहा जाएगा। उसे क्या कहा जाएगा? म्यूचुअल बेनिफिट कहा गया। और उनके बीच में जो रिलेशनशिप होगा, सॉरी उसे म्यूचुअल बेनिफिट नहीं, इनके बीच में जो भी होगा वो म्यूचुअल बेनिफिट होगा, यानी कि भाई तू मेरे लिए मैं तेरे लिए ना। तो आगे तो ये जो है इस और इसके रिलेशन को क्या कहेंगे? सिम्बायोसिस कहेंगे। इनके रिलेशन को क्या कहेंगे? सिम्बायोसिस कहेंगे। जैसे लीचेन इसका जो है आपका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है। आगे हम देखते हैं रिप्रोडक्शन। इनमें रिप्रोडक्शन कैसे होता है? तो protozoa reproduce both asexually and sexually, यानी PROTOZOA अपने आप को असेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकता है और सेक्सुअली भी कर सकता है। असेक्सुअली का मतलब क्या होता है? Single parent. असेक्सुअली का मतलब क्या होगा आपका? सिंगल पेरेंट। और सेक्सुअली का मतलब होगा कि टू पेरेंट की जरूरत होने वाली है। तो जैसा कि मैंने आपको असेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ाया था, पढ़ाया था ना, तो उसी में देखेंगे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन मीन्स, यानी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब कैसे होगा ये, या तो बडिंग से हो सकता है। बडिंग का मतलब मैंने आपको बताया था कि हाइड्रा जो है, हाइड्रा ऐसे है और इस हाइड्रा में से एक तो निकलेगा और एक नया हाइड्रा बना लेगा ना, तो इस तरीके से बडिंग। तो जैसे कि अभी कोई भी PROTOZOA होगा वो अपने आप अपने को मतलब एक बड, एक कली निकाल के अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकता है। बाइनरी फिजन दो पार्ट में टूट सकता है, सबसे पहले न्यूक्लियस बटेगा और बाइनरी फिजन में दोनों क्या हो जाएँगे अपना एकदम फुल्ली डेवलप रहेंगे। मल्टीपल फिजन एक से ज़्यादा में, एक से ज़्यादा पार्ट में बढ़ सकता है। और क्या, सिस्ट फॉर्मेशन, स्पोर्स यानी सिस्ट भी बनाकर ये क्या कर सकता है, अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकता है। जी बिल्कुल, मैंने ये सारी की सारी, इसीलिए तो मैंने आपको रिप्रोडक्शन पहले पढ़ाया था कि बाद में मुझे बार बार चीज़ों को ना बताना पड़े। अगर आपने रिप्रोडक्शन देखा होगा तो आपको बडिंग, बाइनरी फिजन, मल्टीपल फिजन और सिस्ट फॉर्मेशन, ये बहुत आराम से समझ में आ गया होगा। और अगर नहीं आया होगा तो बिल्कुल भैया मेरे पे दोष मत देना कि बेकार पढ़ा रहा है बंदा ना। मैंने इस वीडियो को शुरू करने मतलब कि ये यानी कि बैक्टीरिया के बाद यानी फंजाई, फंजाई और आपका PROTOZOA, यानी इन दोनों वीडियो से पहले मैंने असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे वीडियो बना रखा है, जिसमें कि मैंने ये सारी चीज़ों को डिटेल में कवर किया हुआ है। तो आप प्लीज़ उस वीडियो को देख लेना, उसके बाद यार जज करना ना। आगे देखते हैं हम, चलिए आगे देखेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगा। Also occur in conjugation. Conjugation का मतलब होता है संयोग। कॉन्जुगेशन का मतलब क्या होता है? संयोग, यानी कि जब दो पेरेंट्स मिलते हैं, दो आपके प्रोटोजोवन के पेरेंट्स, दो प्रोटोजोवन ऑर्गेनिज्म मिलेंगे तो एक तीसरा बनेगा, that is conjugation होगा, यानी कि एक दूसरे से संयोग करने पर ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की घटना घटित होगी। In conjugation two individual take part in reproduction, यानी वही कॉन्जुगेशन में दो इंडिविजुअल, दो अलग-अलग लोग क्या करते हैं, एक पार्ट लेते हैं रिप्रोडक्शन में। आगे देखेंगे हम डिजीज़ क्या होती है PROTOZOA से, तो सिंपल सी चीज़ है ये स्लीपिंग सिकनेस। इसको भैया ना बहुत आराम से याद रख लेना, यानी कुछ डिजीजेज यहाँ पर हैं, that is sleeping sickness. कौन सी डिजीज़ है आपका? स्लीपिंग सिकनेस। इसको लिख लो, इसको लिख लो जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ। स्लीपिंग सिकनेस हो गई आपकी, क्या हो जाएगी? मलेरिया हो जाएगी आपका, क्या हो जाएगा? डेंगू हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका? डेंगू हो जाएगा। और क्या हो जाएगा आपका? अमोइबिक डिसेंट्री, अमोइबिक डिसेंट्री। अभी डेंगू को यहाँ से फ़िलहाल हटा दो, डेंगू को यहाँ से हटा देते हैं, एक मिनट, डेंगू को हटा देते हैं, बाकी चीज़ों को कवर करते हैं। तो ये एक मिनट रुक जाओ, अमोइबिक, अमोइबिक डिसेंट्री, अमोइबिक डिसेंट्री। तो देखिए स्लीपिंग सिकनेस, ये, ये सारी बीमारियाँ किसके कारण होने वाली बीमारियाँ हैं? ये आपके PROTOZOA के कारण होने वाली, PROTOZOA के। स्लीपिंग सिकनेस ये ऐसी बीमारी होती है ना, इसमें इंसान को हमेशा नींद आती रहती है। स्लीपिंग सिकनेस में इंसान को हमेशा क्या आने लगती है? नींद आती रहती है। मलेरिया जैसा आपकी जानते ही हैं। अमोइबिक डिसेंट्री, डिसेंट्री का मतलब होता है पेचिस। डिसेंट्री का मतलब क्या होता है आपका? पेचिस। तो जो पेचिस होता है वो भी किसके कारण होता है? अमीबा के कारण। यानी अमीबा के कारण होते होने वाली बीमारी होती है। अमीबा एक PROTOZOA ही होता है। अमीबा क्या होता है? एक PROTOZOA होता है। क्या होता है आपका? एक PROTOZOA होता है आपका। तो हम देखते हैं ये, मतलब कुछ ऐसी बीमारियाँ हैं जो PROTOZOA होती हैं। आगे हम चीज़ों को जो डिस्कस करेंगे that is ALGAE. किसके बारे में डिस्कस किया जाएगा? ALGAE के बारे में डिस्कस किया जाएगा। जी बिल्कुल, ALGAE के क्रम में हम जाने, अमी, यानी पे मैंने बताया ना अमीबा आपका क्या है, एक PROTOZOA ही होता है। आगे हम देखेंगे ALGAE के बारे में। The term algae is derived from Latin word algae means seaweed. Seaweed, सबसे पहले हम बात करते हैं वीड क्या होते हैं। तो वीड का मतलब होता है ना अनवांटेड प्लांट, अनवांटेड। आपने अगर मेरा मुझसे मतलब पहले से पढ़ रहे हैं और आपने मुझसे अगर एग्रीकल्चर वाला पार्ट पढ़ा होगा तो वीडिंग हमने उसमें पढ़ा था, तो that is unwanted.
प्लांट, या ये भी कह सकते हैं कचड़ा टाइप में, क्या कह सकते हैं, कचड़ा, या ज़्यादा कहा जाए तो खर पतवार, क्या कहा जा सकता है, खर पतवार कहा जाता है। तो ये क्या होता है ना आपका समुद्र का वीड होता है, यानी समुद्र यानी कि समुद्री कचरा होता है। क्या होता है आपका, समुद्री कचरा होता है भाई साहब, ऐसे बोल सकते हैं हम, समुद्री कचरा मतलब समुद्र में जो कुछ घास वास उग जाती है, जो समुद्री घास होती है, that is sea weed होता है ना, काई जिसको बोल सकते हैं हम, क्या बोल सकते हैं, बिल्कुल आराम से इसको काई का नाम हम दे सकते हैं। सी वीड का मतलब वही काई होती है, क्या होती है आपकी, काई होती है। आप देखे होंगे कि जो जैसे कि हमारे यहाँ पर जैसे गांव में जो ट्यूबवेल होते हैं, ट्यूबवेल में जो पानी होता है काफ़ी दिनों बाद अगर उसमें हम देखें, नज़र डालें तो काफ़ी उसके ऊपर ना एक काई सी जम जाती है कुछ, और काई सी जम जाती है, उसी को सीवीड के या उसी वही एल्गी होती है, उसी को एल्गी या फिर सीवीड कहा जा सकता है। ये समुद्र में काफ़ी लंबी लंबी कई मतलब बहुत ही छोटे माइक्रो मतलब माइक्रो साइज से लेकर कुछ मीटर साइज़ में भी होती हैं, काफ़ी कुछ लंबी मीटर साइज़ में भी होती हैं। तो आगे हम देखेंगे इसको, इसका मतलब क्या होता है, एल्गी का मतलब क्या होता है, सीवीड ना। Algae are algae are plant like organism and contain chlorophyll. इसके अंदर क्या पाया जाता है आपका, क्लोरोफिल पाया जाता है। क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। किसमें क्लोरोफिल किसमें नहीं पाया जाता है, अगर इस बात पे हम ध्यान दें क्लोरोफिल किसमें नहीं पाया तो that is fungi. किसमें नहीं पाया जाता है, फंजाई। अच्छा हाँ, ये मैंने वहाँ पर कमेंट बॉक्स में किया था, पिछला जो वीडियो फंजाई वाला था उसमें जो फर्स्ट स्लाइड थी उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम था, उसमें क्या लिखा हुआ था, फंजाई, फंजाई शायद आल्सो नोन एज ऐसे करके था, आल्सो नोन एज या नोन, नोन ये ग्रीन प्लांट ऐसे लिखा हुआ था ना आपका, आपका क्या लिखा हुआ था, ग्रीन प्लांट लिखा। अगर आपने वो वीडियो देखा होगा यानी कमेंट बॉक्स में देखा होगा तो आपने अपने नोट को करेक्टली अपडेट कर लिया होगा, नहीं देखा होगा तो अब अपडेट कर लीजिए आप फंजाई वाले में। तो फंजाई जो हेडिंग है उसमें जो पहली लाइन है वो थोड़ा सा उसमें मिस्टेक हो गया था, स्लाइड मिस्टेक, और मैंने भी ध्यान नहीं दिया पढ़ाते वक्त कि फंजाई नॉन ग्रीन प्लांट, ये गलत है, ये चीज़ गलत है ना, इसको हम आ, मतलब करेक्टली अपडेट करेंगे। और कैसे करेक्टली अपडेट करेंगे इसको देख लेते हैं हम कि फंजाई, देखो सेंटेंस ही अधूरा था, अगर आपने थोड़ा सा सेंस लगाया होगा सेंटेंस ही अधूरा था। यहाँ पर क्या था, fungi known as, known as non green plant. Ji please इसको अपडेट कर लेना, I am sorry पिछली, पिछले वीडियो की मिस्टेक के लिए हो जाता है कभी कभी यार। तो fungi known as non green plant, fungi किस नाम से जाना जाता है, नॉन ग्रीन प्लांट। ये तो आप लोग इसको करेक्टली अपडेट कर लेंगे। आगे हम देखते हैं कि algae are plant like organism and contain chlorophyll. जी बिल्कुल, अरे भैया ये काम हो गया। चलिए आगे, it is also called grass of water, इसे पानी की घास यानी ग्रास ऑफ वाटर भी कहा जाता है। किसको, एल्गी की बात कर रहा हूँ मैं, किसको, ग्रास ऑफ वाटर भी कहा जाता है, ग्रास ऑफ वाटर भी कहा जाता है इसे। तो आप लोग इस बात पे काफ़ी खासा ध्यान देंगे। चलिए आगे हम देखते हैं हैबिटेट यानी कहाँ पाए जाते हैं, इनका आवास कहाँ होता है। हैबिटेट का मतलब क्या होता है आपका आवास, बेसिकली, बेसिकली नेचुरल प्राकृतिक आवास कह सकते हैं हम इसको। तो algae grown grow in aquatic habitat, यानी कि ये एक्वेटिक यानी जलीय वातावरण में या जलीय आवास में भी रह सकती हैं। मॉइस्ट प्लेस, और ये मॉइस्ट यानी कि नमी वाली जगहों पर भी रह सकती हैं, नमी जहाँ पर होती है वहाँ भी। बार्क ऑफ ट्रीज, यानी पेड़ों की जो छाल होती है, पेड़ों की जो छाल होती है वहाँ भी रह सकते हैं। मॉइस्ट सॉइल, मॉइस्ट सॉइल का मतलब क्या होता है कि नम मिट्टी में भी रह सकते हैं ये लोग, ये रह सकती हैं। और रॉक सरफेस, रॉक सरफेस का मतलब जैसे चट्टानी जगह पर भी रह सकती हैं। कहाँ पर भैया? चट्टानी जगहों पर भी रह सकती है। और ये भी याद रखिएगा बंजर ज़मीन पर भी रह सकती है। कहीं अगर बंजर, कहीं बार्क अगर लैंड होती है ना, तो वहाँ पर क्या होता है आपका सबसे पहले, बार्क कह रहा हूँ सॉरी, यहाँ पर जो बंजर ज़मीन होगी ना, तो बंजर ज़मीन पर सबसे पहले यही एल्गी एल्गी उगना शुरू कर जाएंगे, समझ रहे हैं आप। तो ये हर जगह पाई जा सकती है, मतलब एवरीवेयर, एवरीवेयर कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ ये ना पाई जाए, चाहे वो अ, समुद्र की जगह हो, चाहे समुद्र जैसी पानी जैसी जगह हो, चाहे रॉक जैसे कठोर हो, हर जगह से पाई जाएंगी। साइज़ इनका कितना होता है? रेंज वन माइक्रोन, मतलब वही अगर एक मीटर का, एक मीटर को कितने भाग में काटा जाए, दस लाख भाग में काटा जाए, तो एक भाग जो निकल के आता है दैट इज़ वन माइक्रोन होता है ना, यही चीज़ है ना, वन, वन माइक्रोन, तो one micron to several metres, यानी एक माइक्रोन से लेकर ना कई मीटरों तक में ये फॉर सीवीड, ये किस रूप में फैली होती है, सीवीड यानी समुद्र के खर के रूप में, समुद्र के पतवार के रूप में बहुत लंबे दूर, लंबी दूरी तक रहती है। शेप इसका क्या रहता है, इट कैन बी स्फेरिकल, ये गोल हो सकती है, रॉड रॉड लाइक हो सकती है, और आपका स्पाइंडियल शेप भी इनका हो सकता है। आगे हम देखते हैं कलर, ये इंपॉर्टेंट सब आज की वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दैट इज़ ये वाला भाग है, और इस वाले भाग को आप आराम से लिखेंगे। इसमें क्या करेंगे कि algae are classified on basis of their colour, algae को इनके कलर के बिहाफ पर क्लासीफाई किया जाता है। जी हाँ बिल्कुल, यानी कुछ ग्रीन कलर की एल्गी होंगी उनको ग्रीन एल्गी, कुछ ब्लू ग्रीन होंगी यानी नीला हरा होगा, नीला हरा होगा उसको ब्लू ग्रीन एल्गी, कुछ ब्राउन होंगी, कुछ आपकी रेड होंगी। बिल्कुल देखते हैं। अच्छा, इसको बताने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि कोई भी दुनिया में कोई भी चीज़ हो, कोई भी चीज़ हो जिसका कोई कलर होता है, जिसका कोई कलर होता है, तो इस कलर का कोई एक कॉज होता है, एक रीज़न होता है, एक कारण होता है। इस कलर का एक क्या होता है, कारण होता है। तो किसी भी नेचुरल थिंग जो है, जैसे आपके प्लांट्स हो गए, जैसे आपके क्या हो गए, प्लांट्स हो गए, हम ह्यूमन बींग्स हो गए, हम ह्यूमन बींग्स हो गए, और जो लीव्स हो गई, लीव्स हो गई, हमारा टोमेटो हो गया, क्या हो गया आपका टोमेटो हो गया, इन सब का जो भी कलर है ना, ये एक कुछ चीज़ के कारण होता है जिसको हम पिगमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम आपका, पिगमेंट बोलते हैं। ऐसे ह्यूमंस का कलर आपका मेलानिन पिगमेंट के कारण होता है, मेलानिन पिगमेंट के कारण ह्यूमंस का कलर होता है। ग्रीन कलर जो होता है क्लोरोफिल के कारण होता है ना। तो इसी तरीके से कुछ जो देखो कलर जो भी चीज़ देता है उसको पिगमेंट बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम, पिगमेंट बोलते हैं। देख लेते हैं कि कौन सा, हर जैसे अगर कोई PROTOZOA ग्रीन कलर का है तो उसके पीछे ग्रीन कलर का पिगमेंट होगा, अगर कोई ब्राउन कलर का है तो ब्राउन कलर वाला पिगमेंट होगा, अगर कोई आपका रेड कलर वाला है तो रेड कलर के कारण, रेड कलर जिस पिगमेंट के कारण आता है वो वाला पिगमेंट होगा। तो फटाफट देखते हैं।
ग्रीन एल्गी हमने बताया कि ग्रीन जो कलर होता है वो आपका क्लोरोफिल के कारण होता है। तो इसका ग्रीन एल्गी ग्रीन एल्गी का पिगमेंट क्या होता है? क्लोरोफिल होता है। और इसका एग्जाम्पल क्या होता है? क्लेमाइडोमोनास और स्पाइरोगायरा। क्लेमाइडोमोनास स्पाइरोगायरा। जब मैंने आपको मल्टीपल सॉरी वो क्या बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन पढ़ाया होगा तो उसमें मैंने आपको स्पाइरोगायरा बताया था ना, वही वाला स्पाइरोगायरा है ये। तो देखते हैं क्लेमाइडोमोनास और आपका स्पाइरोगायरा किसका एग्जाम्पल होते हैं आपके? ब्लू ग्रीन एल्गी का एग्जाम्पल होते हैं। आगे देखेंगे हम सॉरी ग्रीन एल्गी का, not blue green algae, I am so sorry अगर मैंने ब्लू ग्रीन बोला हो तो। ग्रीन एल्गी, ग्रीन एल्गी का कलर ग्रीन क्यों होता है? क्लोरोफिल के कारण। एग्जाम्पल्स के क्या है? क्लेमाइडोमोनास एंड स्पाइरोगायरा ना। आगे बात करेंगे ब्लू ग्रीन एल्गी, किसकी बात करेंगे हम? ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल। क्या होता है ये? नील हरित, नील हरित शैवाल। क्या हो जाएगा आपका? नील हरित शैवाल। ये क्यों होता है? ये फाइको फाइकोबिलिन और क्लोरोफिल, ये दो आपके कलर होते हैं। फाइकोबिलिन, फाइकोबिलिन ये ब्लू कलर का कॉज होता है। फाइकोबिलिन के कारण कौन सा कलर होगा? ब्लू कलर का होगा, ब्लू कलर होगा। और क्लोरोफिल किसके कारण होगा आपका? क्लोरोफिल के कारण ग्रीन कलर होगा। तो ब्लू कलर किसके कारण होता है? फाइकोबिलिन के। और ग्रीन कलर किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि ब्लू ग्रीन एल्गी में, ब्लू ग्रीन एल्गी में जो आपका ब्लू कलर होता है वो किस पिगमेंट के कारण होता है, यानी which pigment is cause blue colour in blue green algae. Yes very good, आपका क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि विच, भैया राइटिंग का मतलब थोड़ा सा इशू पड़ जाता है, which colour, sorry not which pigment, that is which pigment cause cause of blue blue colour in blue green algae. कौन सा पिगमेंट होता है जो कि ब्लू ग्रीन एल्गी में ब्लू कलर का काम होता है? फाइको, फाइकोबिलिन। कौन सा हो जाएगा आपका? फाइको बिलिन। कौन सा हो जाएगा? That is phycobilin pigment होता है जो ब्लू कलर का कारण होता है। और एनीबेना, एनीबेना जो होता है आपका एक आपका एल्गी है जो कि ब्लू ग्रीन एल्गी होती है। आगे ब्राउन एल्गी क्या होता है तो फो, ये क्या है? फ्यूकोक्सैंथिन, फ्यूकोक्सैंथिन, ये फ्यूकोक्सैंथिन जो एक पिगमेंट होता है वो ब्राउन कलर के का, का रिस्पॉन्सिबल होता है। और आपका फ्यूकस इसके लिए जो है ये इसका एग्जाम्पल होता है ब्राउन एल्गी का। रेड एल्गी के लिए ये फाइकोरिथिन, फाइकोरिथ्रिन और फाइकोसाइनिन, फाइकोरिथ्रिन और फाइकोसाइनिन ये जो दो कलर हैं ये दोनों पिगमेंट मिलकर रेड ग्रीन रेड एल्गी का को कलर देते हैं। और इसको पॉलीसिफेनिया, पॉलीसिफोनिया, पॉलीसिफोनिया इसका एग्जाम्पल होता है। तो क्लोमाइडोमोनास स्पाइरोगायरा आपका ग्रीन एल्गी है, एनाबेना आपकी ब्लू ग्रीन एल्गी है, फ्यूकस आपकी ब्राउन कलर की एल्गी होती है और पॉलीसिफाइन, पॉलीसिफोन ये आपकी रेड ग्रीन एल्गी होती है, रेड एल्गी होती है। ये चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा, पिगमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे हम बात करेंगे ब्लू ग्रीन एल्गी के बारे में, थोड़ा सा बात कर लेते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर इस धरती पर पहला जो मैं ऑर्गेनिज्म की बात करूँ तो that is blue green algae ही होता है। देखते हैं, this is photosynthesizing algae, ये फोटोसिंथेसिस करने वाली होती है जी बिल्कुल। ये क्या होती है आपकी फोटोसिंथेसिस करने वाली होती है। और इतना याद रखिए कि हमारे हमारे अर्थ पे सबसे ज़्यादा जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है ना वो यही करती है आपकी, बिल्कुल जी, ये आपका ब्लू ग्रीन एल्गी सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है। आगे, this is the first living on the earth, पृथ्वी पर जो सबसे पहला, ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको तो भैया दिमाग में लॉक कर लो। इस धरती पर जो सबसे पहला लिविंग बीइंग था that is आपका ब्लू ग्रीन एल्गी ही था। Blue green algae also known as cyanobacteria, इसको साइनोबैक्टीरिया, आप गूगल पे कभी सर्च करेंगे कि फर्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म, ऐसे सर्च करेंगे आप first living, first living organism, first living organism on the earth, first living organism on the earth पढ़ेंगे आप तो वहाँ पर आपको साइनोबैक्टीरिया लिख कर आएगा। लेकिन अगर पूरी जानकारी नहीं रहेगी ना तो मुझको ही चार बात दोगे आप, और गलत बता के चला गया वो मास्टर साहब, गलत बता दिए गुरुदेव हमारे। हम ना भैया गुरुदेव गलत नहीं बताए, गुरुदेव सही बताए थे आपका। और गुरुदेव जो बताना चाहते थे बस आप सुन लीजिए कि जो आपका साइनोबैक्टीरिया और कुछ नहीं होता, इसी ब्लू ग्रीन एल्गी का दूसरा नाम होता है, घर का नाम होता है, ऐसे समझ लो स्कूल का नाम होता है। Reproduction in blue green algae is commonly done by binary fission और बाई फिगमेंटेशन। वही है स्पायरो आपका स्पायरोगायरा वगैरह जो भी होता है, स्पायरोगायरा आपका, अरे का भैया स्पायरोगायरा वगैरह जो भी होता है वो आपका आ, कौन सा होता है स्पायरोगायरा, ये आपका ग्रीन एल्गी का होता है। और जिस तरीके से स्पायरोगायरा में फ्रेगमेंटेशन होता है ऐसे ब्लू ग्रीन एल्गी में भी फ्रेगमेंटेशन हो सकता है, बाइनरी फिजन हो सकता है। बाइनरी फिजन होगा तो फुल्ली डेवलप्ड जो अलग अलग होंगी, दो सेल होंगी और सबसे पहले न्यूक्लियस अलग होगा। फ्रेगमेंटेशन में ऐसा कोई बहुत कंडीशन नहीं रहता है। आगे हम बात करेंगे, ये फ्रेगमेंट से अपने अलग हो जाएंगे। आगे बात करेंगे हम spirulina. Spirulina is a type of blue green algae which is use in human food, यानी यूज एज ह्यूमन फूड। तो आपको दे सकता है which blue green algae is use as human food, that is spiro spirulina. Spirulina एक ऐसी ब्लू ग्रीन एल्गी होती है, इसको ह्यूमन फूड के तौर पे यूज करते हैं। आगे देखेंगे नॉस्टॉक और Anabaena are the blue green algae which can also fix the atmospheric nitrogen into usable compound, so they are used as fertilizer. यानी कि ये नॉस्टॉक और एनाबेना ऐसी आपकी ब्लू ग्रीन एल्गी जो नाइट्रोजन को फिक्स कर देती है। नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब क्या होता है कि जो आपकी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है इसे एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर लेना, यानी कि ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर लेने का मतलब क्या है कि आपकी जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, कौन सी एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक जो नाइट्रोजन है, इस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फर्टिलाइजर के रूप में फिक्स कर लेना या ज़मीन के अंदर सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाने के लिए सॉइल में कैद कर लेना, that is nitrogen fixation. और नॉस्टॉक और एनाबीना वही करने वाले ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं। आगे बात करेंगे हम आगे बात करेंगे लिन Lyngbya. Lyngbya is a type of blue green algae which produce antibiotics, यानी लिंगबिया एक टाइप की ब्लू ग्रीन होती है जिससे एंटीबायोटिक्स यानी दवाइयाँ बनाई जाती हैं। क्या बनाई जाती हैं आपकी? दवाइयाँ बनाई जा सकती हैं। आगे some blue green algae change the colour and taste of water making it unfit for drinking. जी बिल्कुल, कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी होती हैं जो कि क्या बदल देती हैं आपका, कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी होती हैं जो आपका शेप और आपका एल्गी यानी कि आपका चेंज कलर में चेंजेस ला देती हैं। क्या कर देती हैं? पानी के, यानी लेक होता है, जो तालाब होता है, लेक या झील होती है, इसके पानी में क्या हो देते हैं, पानी के कलर को चेंज कर देती हैं। क्या कर देती हैं? पानी का कलर ही चेंज कर देती हैं, आपका पानी का कलर में चेंजेस ला देती हैं, है ना। आगे बात करेंगे some blue green algae kill killer mosquito larva, larva, that is mosquito larva नहीं होगा यहाँ पर, लार्वा होगा। जो मॉस्किटो का अंडा होता है इसको लार्वा बोलते हैं। तो some blue green algae killer mosquito kill mosquito larva and thereby prevent to spread malaria. और कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी ऐसे भी होते हैं जो कि मलेरिया को होने से बचाते हैं। कैसे? जो आपका पानी में जो मॉस्किटो का जो लार्वा होता है, जो अंडा होता है, उसको मार कर, उसको क्या करके मार कर, देखिए मलेरिया फैलाने वाला कौन सा आपका वो था, मलेरिया फैलाने वाला जो एक माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म था, that is protozoa. अच्छा, मलेरिया से बचाने वाला भी कौन हो जाएगा आपका, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही हो जाएगा जिसका नाम क्या होगा, blue green algae, blue green blue green algae. ये आपका एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म बचाने वाला हो जाएगा मलेरिया से। चलिए, तो आज की क्लास में बस इतना ही। आज की क्लास में हमने किसको देखा, आज की क्लास में शॉर्ट नोट्स हमारे थे किसके ऊपर, PROTOZOA के ऊपर और एल्गी के ऊपर। I hope अगर आपको आज की क्लास पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर करेंगे, चैनल पर नए होंगे तो इसे सब्सक्राइब करेंगे। और हाँ, न्यू ईयर में मैं आपको पहले ही बता दूँ, न्यू ईयर में न्यू ईयर में SUNRISE CLASSES आपके लिए कुछ बहुत ही धमाकेदार चीज़ लेके आने वाला है, that is surprise रहेगा आप सबके लिए, वो न्यू ईयर का सरप्राइज रहेगा। जी बिल्कुल, SUNRISE, SUNRISE, SUNRISE CLASSES का सनराइज फैमिली के हर फैमिली मेम्बर को नए साल पर एक ज़बरदस्त उपहार दिया जाएगा, जो कि जल्द ही उसके बारे में कोई नोटिफिकेशन या फिर डायरेक्ट नए साल पे उपहार के तौर स्वरूप में वो चीज़ें आपके सामने रिलीज़ कर दी जाएंगी। चलिए, तो आज माइक्रो ऑर्गेनिज्म के चौथे पार्ट में क्लास एट की साइंस को डिस्कस करने में I hope आपको मेरे साथ अच्छा लगा होगा। अगर लगा हो तो वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ भैया, कभी कभार ऐसा भी होता है कुछ ऐसे मतलब हैं मेरे कुछ नादान दोस्त या नादान स्टूडेंट हैं जो कि सोचते हैं कि एक बा-, मतलब हर बार हम सब्सक्राइब दबाएंगे तो हर बार होता है, ऐसा नहीं होता। अगर आप एक बार, एक बार वो सब्सक्राइब वाली चीज़ लाल होती है, जब उसको दबा देते हैं तो ग्रे कलर में हो जाती है, जब वो ग्रे कलर में उसके बाद ना दबाया करो गुरु, उसके बाद दबा दो फिर लाल हो जाएगा, यानी आपने अनसब्सक्राइब कर दिया ना, अनसब्सक्राइब उस पर लिखा भी आता है। चलिए, तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो के आप प्रॉपर नोट्स बनाइए, घर में रहें, सुरक्षित रहें, एवं अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से रखें कि आप एक पढ़े लिखे समाज की स्थापना कर सकें। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।